हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel unique plus पर। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके सामने आरओ और ARO RE EXAM को लेकर, तत्सम और तद्भव शब्द को लेकर प्रैक्टिस सेट टू आपके सामने लाया हूं। दोस्तों, ये प्रैक्टिस सेट भी आपकी आगामी जितनी भी परीक्षाएं होंगी उसके लिए काफ़ी लाभकारी सिद्ध होने वाला है। इसलिए आप लगातार हमारे चैनल से जुड़ा रहें, चैनल को लाइक करें, कमेंट्स करें, सब्सक्राइब करें। मैं इसी तरह से लगातार आपके सामने वीडियो और प्रैक्टिस सेट लाता रहूँगा। दोस्तों, आप लगातार मेहनत करते रहें, कंसिस्टेंसी बनाए रखें। कोई भी चीज़ है बिना मेहनत के नहीं मिलती है। आप जब तक अपना हंड्रेड परसेंट नहीं देंगे जब तक आपको सफलता नहीं मिलेगी। आप जानते हैं कि आज के दौर में कंपटीशन काफ़ी है और जब तक हम आ, अपना लगातार कंसिस्टेंसी नहीं बनाएंगे आ, तो जब तक कि हम आ, हमें मंजिल नहीं मिलेगी। इसलिए अपनी मंजिल को पाने के लिए आप कंटिन्यूटी बनाए रखें और लगातार मेहनत करें जिससे कि आपको सफलता मिले। दोस्तों, आप जानते हैं कि इसकी डेट जो है अभी पोस्टपोन्ड हो गया एग्ज़ाम और काफ़ी बहुत जल्दी से हमें डेट देखने को मिलेगी और उसी के अकॉर्डिंग हम अपने संज्ञान में ये बात रखें कि हाँ एग्ज़ाम बहुत जल्द होगा। इसलिए आप लगातार मेहनत करते रहें और ख़ुद को कामयाब बनाएं। दोस्तों, सफलता एक दिन में नहीं मिलती है, लेकिन एक दिन ज़रूर मिलती है। आपका प्रयास, आप पूर्ण निष्ठा से, पूरी लगन से अगर मेहनत करते हैं तो कामयाबी के शिखर पर ज़रूर पहुंचेंगे। मैं भी आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं कि आप अपने जीवन में सफलता को प्राप्त करें। दोस्तों, तो आज हम आपको प्रैक्टिस सेट टू पर तत्सम और तद्भव को लेकर बात करते हैं। प्रैक्टिस सेट टू का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन को काफ़ी ध्यानपूर्वक पढ़िए और जिससे कि हमें क्वेश्चन को आ, मैं आ, कोई गलती ना हो। आ, इसलिए आप आ, कभी भी क्वेश्चन सॉल्व करें आ, तो उसको ध्यान से पढ़ें और ऑप्शन का तब निशान लगाएं। ठीक है। आप जैसे कि आपके सामने पहला क्वेश्चन है, घोड़ा शब्द का तत्सम रूप है। घोड़ा शब्द का तत्सम रूप है अश्व, घट, घोटक के घटक। ठीक है। अगर तत्सम रूप की बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पर देखें आप, तत्सम रूप है। तो अश जो है ये घोड़ा शब्द का तत्सम रूप नहीं है, घट है ये भी नहीं है और घटक ये भी नहीं है। यहाँ पर जो है हमारा घोटक जो होता है वो उसका तत्सम रूप होता है अश्व का। बाकी का वो घोड़े का अगर हम बात की जाए दोस्तों अश्व को लेकर, तो अश्व जो है अन्य ये है, ये पर्यायवाची है। इसका घोड़े का क्या है, ये पर्यायवाची है। तत्सम जो है वो घोटक है। तो क्वेश्चन नंबर पहले का ऑप्शन नंबर तीन हमारा आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। निम्नांकित में तत्सम शब्द है, निम्नांकित यानी इनमें से तत्सम शब्द कौन सा है, ठीक है। अब यहाँ पर तत्सम की अगर बात किया है, जैसे पंक्ति है, पंख है, पंद्रह है कि पंगत है। अगर यहाँ तत्सम की अगर दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो इसमें से हमारा पंक्ति जो है हमारा तत्सम शब्द है। इसका तद्भव जो होता है वो पंगत होता है। क्या होता है? पंगत। इसका तत्सम क्या होता है? तद्भव। इसका तद्भव हमारा पंगत होगा। तद्भव क्या होता है हमारा? पंगत, पंगत है, ठीक है। अगर यहाँ पंख की बात की जाए तो पंख, अगर तत्सम की अगर बात करते हैं तो पंख का हमारा क्या हो जाएगा? पक्ष, ये पक्ष, ठीक है। और अगर पंद्रह तो पंचादश, पंद्रह का पंचादश, ठीक है। और अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों यहाँ, यहाँ देखें आप पंक्ति है तो पंक्ति का तद्भव हमारा पंगत होगा और पक्ष, पंख का पक्ष और पंद्रह का पंचा दस। तो यह हमारा जो तत्सम जो है ऑप्शन नंबर एक हमारा आंसर होता है, पंक्ति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं। आदर्शिका का तद्भव शब्द है। आदर्शिका का तद्भव शब्द है। कभी कभी ऐसा होता है कि तद्भव को हम तत्सम पढ़ लेते हैं जल्दी में, स्पीड में, तो इसलिए आप काफ़ी ध्यान से पढ़ रहे हैं क्वेश्चन को, जिससे कि कोई गलती ना हो, ठीक है। तो आदर्शिका का तत्सम तद्भव शब्द है। तो अदरक, आदर्श, आँच क्या, आरसी। अगर दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ तद्भव को लेकर, तो ये अदरक जो है इसका ये नहीं है तद्भव रूप, ठीक है। आदर्श है ये भी नहीं है, ठीक है। अगर आँच की बात की जाए दोस्तों, आँच भी नहीं है। यहाँ है आरसी, क्या है हमारी आरसी, ठीक है। इसका तद्भव रूप है आरसी। अगर दोस्तों जैसे कि अदरक की बात की जाए तो इसका हमारा तत्सम होता है आद्रक, क्या होता है?
ये, ठीक है, आद्रक। और आंच जो है उसका हमारा क्या हो जाएगा, ये आंच का होता है आर्ची, इस तरह से, ठीक है, आरसी हो जाएगा, ये हो जाएगा आर्ची, ठीक। तो यह ऑप्शन नंबर चार हमारा आंसर होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन का ऑप्शन नंबर चार हमारा आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। निम्नलिखित में तत्सम शब्द है, निम्न से तत्सम शब्द है दूध, हाथ, आम के कास्ट। चौथे क्वेश्चन में बात की जाए दोस्तों तो हमारा तत्सम शब्द है दूध जो है ये नहीं है, ठीक है, हाथ है ये भी नहीं है। अगर यह बात की जाए दोस्तों आम की तो ये भी नहीं है, तो हमारा क्या हुआ, या कास्ट जो है वो तत्सम शब्द है। इसका अगर तद्भव की बात की जाए तो काठ होगा, इसका क्या होगा, काठ, ठीक है, इसका क्या होगा, काठ। दूध जो है इसका दुग्ध, दुग्ध होता है, ठीक है। और इसी तरह से अगर हाथ को बात करेंगे तो ये तत्सम है इसका, ठीक है। तो अगर हाथ की बात करें तो हाथ का जो होता है वो तत्सम जो हस्त होता है, हस्त, इस तरह से, ठीक है। ये हमारा हो गया जितना भी, ठीक है। और इसका ऑप्शन में चार हमारा आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द है, फिर पूछा निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द है। अगर तत्सम शब्द की अगर बात किया जो योगी, जोगी, यौवन, जमाई, यौवन, तत्सम शब्द है, तो यौवन जो होता है दोस्तों हमारा ये तत्सम शब्द है। इसका तद्भव जो होता है वो जोबन होगा। तद्भव क्या होगा, जोबन, ये इसका तद्भव होगा। तो तत्सम शब्द क्या है यहाँ पर हमारा, यौवन, ठीक है। अगर बात की जाए दोस्तों जोगी, जोगी का हमारा हुआ योगी, योगी, जोगी का योगी। अगर जम बात की जाए दोस्तों यहाँ पर जमाई, तो जमाई का जामात्र, जा मात्र, इस तरह से होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा आंसर होता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं।
निम्नांकित में से तद्भव शब्द चुनिए। अब देखें यहाँ तद्भव आ गया, निम्नांकित में से तद्भव शब्द चुनिए। अब यहाँ पर हमें तद्भव बताना है, ठीक है। बलवान, बांझ, चमचा के आसमान, ठीक है। अगर यहाँ तद्भव की बात किया है दोस्तों तो यहाँ बलवान जो है ये नहीं है, ठीक है, चमचा भी नहीं है, ये आसमान भी नहीं है। यहाँ पर जो होगा बांझ होगा, ये इस तरह से बांझ, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो हमारा आंसर होता है बांझ, ठीक है। इसका हम क्या होता है बंध्या, अगर शब्द अगर की बात किया तो बंध्या, ये इस तरह से, ठीक है, बंध्या हो जाएगा। चमचा जो है इसका चमच, इस तरह से, ठीक है, चमच। और आसमान की अगर बात की जाए तो आसमान शब्द फारसी के आसमान शब्द से बना है, ये फारसी के फारसी के आसमान शब्द से बना है, ये आसमान शब्द से बना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर दो हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। निम्नांकित में से तद्भव शब्द चुनिए। निम्नांकित में से तद्भव शब्द चुनना है। अब इसमें से हमारा तद्भव कौन सा होगा? अंगना, ठीक है, गयंद, अंगी के बानर। अगर बात की जाए दोस्तों तद्भव शब्द को लेकर तो यहाँ पर हमारा गयंद जो है वो हमारा तद्भव शब्द होगा। क्या होगा? गयंद हमारा यहाँ पर तद्भव शब्द होता है, ठीक है। अपभ्रंश भाषा का शब्द है, ये कौन से भाषा का है? अपभ्रंश भाषा का शब्द है, अपभ्रंश, अपभ्रंश भाषा का शब्द है। अंगना जो है तत्सम शब्द जो है वो अर्थ इसका अंगना का अगर बात की जाए दोस्तों तो इसका मतलब होगा यानी ये सुंदर स्त्री। तत्सम शब्द का अर्थ इसका है सुंदर स्त्री, अंगना, सुंदर स्त्री, ठीक है। और अगर अंगी का की बात करते हैं तो अंगी तत्सम शब्द जो है शरीरधारी, इसका किसका? शरीरधारी होता है इसका।
शरीरधारी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं। निम्नांकित में से तद्भव शब्द है, निम्नांकित में से तद्भव शब्द है नग्न, दक्षिण, द्राक्षा के दाढ़ी। इसमें से अगर देखा जाए दोस्तों तो हमारा तद्भव शब्द है दाढ़ी, जो है हमारा तद्भव शब्द है। इसका तत्सम होता है हमारा दष्टिका, तन का, ठीक है, इसका तत्सम डाली का होता है दंष्टिका। ठीक है, और अगर हम बात करते हैं दोस्तों नग्न और तुम्हारा द्राक्षा और दक्षिण को लेकर, तो इसका नग्न का हो जाएगा नंगा। ठीक है, ये तद्भव अगर इसका देखा जाए, इसके तद्भव है ये, और तुम्हारा दक्षिण है इसका दाहिना, दक्षिण का दाहिना, और जो द्राक्षा होता है उसका हमारा होगा द्राक्षा यानी दाख, दाख। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर आठ का ऑप्शन नंबर चार हमारा आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। निम्नलिखित में से तत्सम की दृष्टि से शुद्ध है, तत्सम की दृष्टि से शुद्ध है। ठीक है, शाटिक, रस्सी, रैन के सरसों। तत्सम की दृष्टि से अगर बात की जाए दोस्तों तो ये साटिक जो होता है वो हमारा सही है। तद्भव इसका जो होता है वो साड़ी होता है, इसका तद्भव क्या होता है? साड़ी, साड़ी होता है। ठीक है, रस्सी, रैन और सरसों की अगर बात की जाए, ये तद्भव शब्द है, ये तीनों ये क्या है? तद्भव शब्द है। तो इनके तत्सम शब्द अगर क्रम से देखें तो रस्सी का रज्जु, रज्जु, ठीक है, रैन जो होता है उसका होता है रजनी, रजनी, और सरसों जो होता है इसका सरसप, सरसप, इस तरह से ये होता है। तो ऑप्शन नंबर पहला हमारा आंसर होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं।
अखरोट का तत्सम रूप है, अखरोट का तत्सम रूप है। अच्छबट, अच्छवाट, अछोट, अक्षयबट। अखरोट का तत्सम रूप है। अच्छबट ये नहीं होगा, ठीक है, अक्षबाट ये भी नहीं है, अक्षबट ये भी नहीं है, अछोट जो होता है इसका तत्सम रूप होता है अखरोट का। तो क्वेश्चन नंबर दस का ऑप्शन नंबर तीन हमारा आंसर होता है। बाकी शेष जो है शेष असंगत है, इनकी कोई इस बाकी शेष शेष असंगत है, शेष असंगत है, ठीक है। तो दोस्तों आज मैंने आपको तत्सम और तद्भव को लेकर प्रैक्टिस सेट टू are आज सॉल्व कराया। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये प्रैक्टिस सेट आपको काफ़ी पसंद आया होगा और इसी तरह आप लगातार हमसे जुड़े रहें, हम आपको लगातार प्रैक्टिस सेट और वीडियो आपके सामने लाते रहेंगे। <clears throat> दोस्तों मैंने आपको फिर बताया था कि बिना मेहनत के कोई भी चीज़ हासिल नहीं की जा सकती है, इसलिए आप लगातार अपनी तैयारी को बनाए रखें और ख़ुद को कामयाबी के शिखर पर पहुंचाएं। दोस्तों बिना आपके कठिन परिश्रम के आप यहाँ पर कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकते हैं। जब तक आप अपना हंड्रेड परसेंट नहीं देंगे जब तक कि सफलता आपके कदम नहीं चूमेगी। इसलिए दोस्तों कहा जाता है कि मंजिल उन्हीं को मिलती है, मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है और पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। इसलिए अपना हौसला बनाए रखें और ख़ुद को ऊंचाई के शिखर पर पहुंचाएं। दोस्तों जैसे कि कहा जाता है कि मंजिल तो मिली जाएगी, मंजिल तो मिली जाएगी, भटक कर ही सही, गुमराह तो वो है जो घर से निकले ही नहीं। इसलिए आप गुमराह ना होएं और ख़ुद के को एग्ज़ाम के लिए अपने आप को बनाए रखें, ख़ुद को और ख़ुद अपने आप को लगातार अपना मेहनत करते रहें और एक ऊंचाई के शिखर पर पहुँचें। मैं भी आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ और इसी तरह से लगातार मैं आपके सामने वीडियो प्रैक्टिस सेट लेता लाता रहूँगा। और जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।